दोस्तों, एक तरफ जहां प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियां बंद होने के कगार पर हैं, कर्ज के तले डूबती जा रही हैं और कर्ज से उबरने के लिए अपने कस्टमर पे महंगे टैरिफ प्लान्स थोप रहे हैं और ऐसा घोषणा भी कर रहे हैं कि अब वो और भी प्लान महंगे करने वाले हैं। वहीं दूसरी तरफ आपकी अपनी सरकारी कंपनी BSNL सस्ते से सस्ते प्लान पेश कर रही हैं और कस्टमर काफ़ी इंटरेक्ट हो रहे हैं और काफ़ी उनको अच्छा लग रहा है BSNL से जुड़ के। दोस्तों, ये बात मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये बात सरकार बोल रहा है और आपके सामने मैं कुछ रिपोर्ट्स प्रस्तुत करूँगा जिससे आपको भी ये लग जाएगा, जी हाँ, BSNL ही है सबसे अच्छा और BSNL ही है सबसे सस्ता। अब दोस्तों, सरकार खुद कह रही है कि BSNL में अब नंबर पोर्ट करा रहे हैं लोग, सरकार ने खुद दी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, आपकी अपनी सरकारी कंपनी BSNL में आप बहुत ही आसानी से जुड़ सकते हैं। मैं आपको बता दूं, BSNL काफ़ी सस्ता और काफ़ी अच्छा है। दोस्तों, अभी BSNL को 3G network पे ही BSNL इतना अच्छा कर रही है, तो सोच लीजिए आप, जिस दिन BSNL को 4G मिल जाएगा उस दिन BSNL क्या करेगा। दोस्तों, ये है telecom regulatory authority of India TRAI की रिपोर्ट, जिसमें आप क्लियरली देख सकते हैं कि भारती एयरटेल ने लगभग 24 लाख सब्सक्राइबर को गंवाए हैं सितंबर 2019 में। और अगर बात करें वोडाफोन आइडिया की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लगभग 26 लाख कस्टमर वोडाफोन आइडिया से चले गए हैं छोड़ के। सेम हाल वही रिलायंस कम्युनिकेशन का भी है। लेकिन अगर हम बात करें BSNL की दोस्तों, तो BSNL अपने 3G network के बावजूद भी लगभग 8 लाख सब्सक्राइबर को ऐड किया है। जी हाँ दोस्तों, 8 लाख सब्सक्राइबर को ऐड किया है BSNL अपने 3G network पे। मतलब कहीं ना कहीं दोस्तों ये साफ है कि अब लोग BSNL पे विश्वास करने लगे हैं। अब BSNL वो BSNL नहीं रह गया है, BSNL अब मतलब हो गया है बेहतर सेवा की नई लगन। दोस्तों, अगर आपको विश्वास नहीं होता है BSNL के बारे में, तो अगर आपके पास 2 सिम कार्ड का मोबाइल फ़ोन है तो एक सिम कार्ड BSNL का ज़रूर रखें। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि जब भी मुश्किल की घड़ी आएगी तो BSNL आपके साथ खड़ा रहेगा। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि BSNL आपकी अपनी सरकारी कंपनी है, वो ना ही किसी प्रॉफिट ना ही किसी लॉस के लिए आई है, वो सिर्फ और सिर्फ आपको सर्विस प्रोवाइड करने के लिए आई है। तो मैं आज आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपके पास 2 सिम कार्ड का फ़ोन है तो एक सिम कार्ड जिसमें बैंक और भी आपकी जो पर्सनल जानकारी हो आप BSNL के नंबर पर ही रखें, क्योंकि BSNL सबसे सिक्योर और सबसे भरोसेमंद और आपकी अपनी सरकारी कंपनी है, उससे कभी कोई भी फ्रॉड नहीं हो सकता। आप देख सकते हैं स्ट्राइक रिपोर्ट से कि लोग BSNL को कितना पसंद कर रहे हैं और 3G network पे ही लगभग 8 लाख सब्सक्राइबर हर महीने इससे जुड़ रहे हैं। दोस्तों जियो अभी नया नया आया है, अभी जियो ने भी प्लान को महंगे कर रहा है। जियो भी आप देख सकते हैं 6 पैसा पर मिनट लग रहा है और उसने भी घोषणा कर दिया है कि दिसंबर से वो प्लान अपने महंगे करने जा रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप बहुत ही आसानी से BSNL में स्विच कर सकते हैं, पोर्ट करा सकते हैं अपने नंबर को। बहुत ही सस्ते प्लान्स हैं आपको BSNL में मिलने वाला है। अब दोस्तों मैं आपको दिखा दूं कि सोशल मीडिया पे कितना ट्रेंड कर रहा है BSNL को लेके, लोग कितना इच्छुक हैं BSNL को लेके, लोग खुद बोल रहे हैं स्विच टू BSNL। आपको विश्वास नहीं होता तो आप ये ट्रेंडिंग लिस्ट देख लीजिए कि जिसमें लोग BSNL को कितना सपोर्ट कर रहे हैं। आप देख सकते हैं इस न्यूज़पेपर का कटआउट, सोशल मीडिया पर आई BSNL की आंधी, यूजर कर रहे हैं स्विच टू BSNL। जी हाँ दोस्तों, यूजर खुद बोल रहे हैं स्विच टू BSNL, मतलब कहीं ना कहीं लोगों को इतना विश्वास है BSNL पे कि अब BSNL ही है उनके साथ, क्योंकि सारे प्राइवेट टेलीकॉम कंपनीज अपने दाम बढ़ाते जा रहे हैं। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि टेलीकॉम सेक्टर में इस वक्त एक ऐसी आंधी आई हुई है जिसमें यूजर्स को समझ में नहीं आ रहा है कि किस कंपनी के पास आपको आश्रय मिलना चाहिए। ऐसे में आज यूजर्स ने सरकारी टेलीकॉम कंपनी BSNL में स्विच करने का प्लान कर रहे हैं। हाल ही में BSNL में कुछ नए प्लान लॉन्च किए हैं, इसमें से एक प्लान है 1699 रुपये का। ऐसे में सोशल मीडिया पर switch to BSNL hashtag trend कर रहा है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप भी BSNL पे स्विच करें, आपको सस्ते और सबसे अच्छी सर्विस आपको मिलने वाली है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा उस ट्रेंडिंग लिस्ट और इस 1699 रुपये वाले प्लान के बारे में। दोस्तों ये है ट्रेंडिंग लिस्ट ट्विटर की, आप यहाँ पे देख सकते हैं दूसरे नंबर पे, उसके बाद जिस वक्त मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया था दूसरे नंबर पर ये BSNL plan 1699 trend कर रहा था और आप इसके नीचे ही देख सकते हैं स्विच टू BSNL पाँचवें नंबर पे ट्रेंड कर रहा था। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये प्लान 1699 क्यों ट्रेंड कर रहा है और इसके बारे में और भी जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। दोस्तों BSNL के 1699 वाले प्लान में आप यहां पे देख सकते हैं 250 अनलिमिटेड कॉलिंग मिलता है किसी भी नेटवर्क पे पर डे और 2 GB data per day और 100 SMS per day, और ये दोस्तों मिलता है आपको 425 दिन के लिए। जी हाँ दोस्तों, 425 दिन मतलब आप क्लियरली देख सकते हैं दूसरे ऑपरेटर इसी प्लान में आपको देते हैं सिर्फ और सिर्फ 12 महीने के लिए, लेकिन BSNL आपको दे रहा है 3 महीने एक्स्ट्रा 15 महीने की वैलिडिटी दे रहा है इस प्लान के लिए। आप देख सकते हैं extra data 3 GB per day is ना सॉरी नवंबर एंड दिसंबर 2019 में आपको extra data 3 GB per day मिल रहा है। इसलिए दोस्तों ये प्लान ट्रेंड कर रहा है क्योंकि ये सबसे सस्ता प्लान है पूरे टेलीकॉम मार्केट में। अब दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा वो न्यूज़ रिपोर्टिंग जिसमें क्लियरली लिखा हुआ है BSNL के ट्रेंडिंग के बारे में। दोस्तों ये है फाइनेंशियल एक्सप्रेस की रिपोर्टिंग BSNL पे, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली। जी हाँ, BSNL में अब नंबर पोर्ट करा रहे हैं लोग, सरकार ने खुद दी जानकारी। अब दोस्तों अगर बात करें तो सरकार ने स्वामित्व वाली भारत संचार निगम लिमिटेड ने कहा है कि उसके नेटवर्क में मोबाइल नंबर पोर्ट कराने वालों की संख्या उसका नेटवर्क छोड़कर जाने वालों की संख्या से ज़्यादा रही है। इसी वजह से 2019-20 के दौरान उसका मोबाइल पोर्टेबिलिटी नंबर पॉजिटिव रहा है। सरकार ने गुरुवार को यह जानकारी संसद को दी। 2018-19 में BSNL नेटवर्क में पोर्ट नंबर की संख्या 53.64 लाख और नेटवर्क से बाहर पोर्ट नंबर की संख्या 28 लाख, लगभग 28 लाख रही। कुल मिलाकर अक्टूबर 2019 तक BSNL में 2.04 करोड़ नंबर पोर्ट हुए और नेटवर्क के बाहर 1.80 नंबर पोर्ट हुए। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं क्लियरली कि कितना इंटरेस्ट लोग दिखा रहे हैं BSNL से लेकर के। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपके पास 2 सिम वाला मोबाइल फ़ोन है तो एक सिम BSNL का ज़रूर रखें, क्योंकि मुश्किल की घड़ी में BSNL ही आपके साथ रहेगा, क्योंकि BSNL ही है सबसे सस्ता, सबसे अच्छा और सबसे सिक्योर। अब दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों, फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर करिएगा ताकि उनको भी पता चले BSNL के बारे में कि BSNL कितना सस्ता, कितना अच्छा और कितना सिक्योर है। और ऐसे ही ऑफर्स और नए अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।
BSNL, Vodafone, Bharti, all of them are in trouble. Are we moving towards a situation where we will once again be in a monopoly situation? And what will that mean for the consumer?
I can tell you very honestly, no monopoly. That will be my firm stand. Don't equate BSNL, MTNL with others. They are strategic assets. जब नेपाल में भूकंप आता है तो फ्री वही देते हैं। जब कश्मीर में बाढ़ आई, उड़ीसा में तूफान आया, तमिलनाडु में तूफान आया तो फ्री वही करते हैं। डिफेंस के सारे सिस्टम को वही मैनेज करते हैं, कश्मीर की कम्युनिकेशन को वही मैनेज करते हैं। तो BSNL, MTNL are assets. Government is going to revive them and I am committed, I will do it as I did earlier.
VRS scheme is very liberal, other things we are working out. As regards the other companies are there, that is an issue which I told you.
How soon do you think are you going to be able to resolve this?
I don't wish to make any comment about this on Times Now. It will not be desirable. The companies, the group of secretaries are working it out. Let's leave it there. We are in engagement with them.
But Mr.
ये सदन में सवाल पूछते थे हमसे बार बार कि BSNL MTNL को कब जिंदा करेंगे, हम उनको जिंदा करने की कोशिश। अच्छा, आप जरा शांत रहिए ना, बैठिए आप। Sir, we are going to revive BSNL and make it profitable. I want to assure this house and good quality of service.